हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एकदम नए से नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर कुछ आपका नया और चटपटा और साथ में हेल्दी खाने का मन हो तो सिर्फ एक कप चावल लीजिए और आधा कप चना दाल लीजिए। दोनों ही चीज़ें ईजिली घर में मिल जाती हैं, बाहर से लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। दोनों ही चीज़ों को अच्छे से भिगो लीजिए, यानी कम से कम दो घंटे अच्छे से भीगे हुए होने चाहिए। अगर ये नाश्ता आप सुबह के टाइम बना रहे हैं तो दोनों चीज़ें रात को ही मिलाकर भिगो दीजिए और सुबह के टाइम कुछ मिनटों में इस नाश्ते को आप तैयार कर सकते हैं। और हाँ, अगर आपको साथ के साथ इस नाश्ते को बनाना पड़ रहा है तो गर्म पानी में कम से कम आधा घंटे के लिए दोनों चीज़ों को अच्छे से भिगो के रखें, तब भी ये अच्छे से दाल और चावल फूल जाएँगे। अब इन दाल चावल को ट्रांसफ़र कर देंगे हम एक ग्राइंडर जार में। हमें इसको पीसना है बहुत कम पानी के साथ, तो पानी की मात्रा आप यहाँ पर बहुत थोड़ी डालें क्योंकि हमने ये भीगे हुए दाल चावल लिए हैं तो इसमें अच्छा खासा पानी सोख किया हुआ है। अभी पीसते टाइम हमें इसमें कुछ नहीं मिलाया है और ये देखिए पेस्ट बनकर रेडी है। ये पेस्ट ना तो ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा पतला है, पर शर्त यह है कि पीसना बिल्कुल इसे अच्छे से है, यानी कि बारीकी से, बिल्कुल भी ये दरदरा नहीं रहना चाहिए। एक बार मैं आपको हाथ पर लेकर दिखा देती हूँ। ये देखिए बिल्कुल भी दरदरा नहीं है, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनकर हमारा ये रेडी हुआ है। तो अब इसको हम रख देते हैं अभी एक साइड में और कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। तो यहाँ एक मैंने बाउल लिया है और साथ में अपनी मनपसंद सब्जियाँ ली हैं प्याज के साथ। कोई भी सब्जी आपके पास हो आप ले सकते हैं, और अगर कुछ भी ना हो तो प्याज टमाटर के साथ भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर शिमला मिर्ची, हरी मिर्ची, गाजर और प्याज ली है। अपनी पसंद की क्वांटिटी के हिसाब से आप ले सकते हैं, यानी कम ज़्यादा मात्रा आप अपने हिसाब से यहाँ पर ले सकते हैं। उसके बाद इसमें डाला है मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच काला नमक, यानी कि सब्जियों के हिसाब से स्वाद अनुसार। स्वाद अनुसार ही डालेंगे हम यहाँ पर मिर्च पाउडर और साथ में डालेंगे एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी और साथ में डालेंगे ऊपर से धनिया पत्ती। चाट मसाला ना हो तो आप यहाँ नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर काला नमक ना हो तो आप यहाँ पर वाइट नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मसालों को सब्जियों के साथ हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स दे देंगे इस तरीके से। तो ये मिक्सचर बनकर हमारा रेडी है। अब हम देख लेते हैं अपने यहाँ पर दाल चावल के पेस्ट को। तो अब इसमें हम यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं और एक चुटकी हम यहाँ पर डाल रहे हैं खाने वाला मीठा सोडा। आप चाहे तो यहाँ पर इनो सॉल्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों ही चीज़ों में से कुछ भी चलेगा। अब नमक और सोडा डाल के दोनों को अच्छे से मिक्स दे दिया है। पेस्ट हमारा रेडी है। आज ये नाश्ता बना रहे हैं हम कढ़ाई में, आप चाहे तो तवे या पैन पे भी बना सकते हैं। तो एक चम्मच तेल डाल के हल्का सा तिल डाल देंगे, वाइट तिल का इस्तेमाल किया है मैंने, और थोड़े से दाने डाले हैं मैंने यहाँ पर काली सरसों के, या राई भी कह सकते हैं आप इसे। और इस तरीके से पेस्ट को पहले अच्छे से घुमा लेंगे, उसके बाद इस तरीके से भरकर डाल देंगे। आप चाहे तो एक चमचा, दो चमचा, जिस हिसाब से बड़ा या छोटा साइज़ आप बनाना चाहें उस हिसाब से यहाँ पर पेस्ट डालें। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के चमचे डाले हैं और ऊपर से जो हमने मिक्सचर बनाकर रेडी किया है उसको इसके ऊपर अच्छे से यहाँ पर फैला देंगे। एकदम नया और टेस्टी नाश्ता है। और लीड लगाकर लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे एक या डेढ़ मिनट तक हम नीचे से अच्छे से पकने देंगे।
जब ये नीचे से कलर चेंज कर ले तो इसको ईजिली आप इस तरीके से पलट दीजिए। बिल्कुल आराम से पलटा जाएगा, ना ये चिपकता है और ना ही ये टूटता है। बस इसी तरीके से दोनों साइड से अलट पलट कर हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। और ये देखिए इंस्टेंट नाश्ता बनकर हमारा तैयार है। बिना ज़्यादा मेहनत के आप खूब सारा नाश्ता कम समय में बना सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर एक पीस और बना कर दिखा देती हूँ। तेल डाला है, हल्का से तिल और साथ में डालिए राई और पेस्ट डाल के साथ के साथ ऊपर से हम इन सब्जियों को, सब्जियों का जो हमारा मिक्सचर है इसके ऊपर इस तरीके से डाल देंगे। आप इस नाश्ते को थोड़ी सी बड़े साइज़ में भी बना सकते हैं। तो ये वाला मैंने थोड़ा सा बड़ा साइज़ का बनाया है। इसी तरीके से बिल्कुल सेम इसको ढककर एक साइड से पहले पकने देंगे और फिर दूसरी साइड से भी इसको पलटकर हम नीचे से अच्छे से पका लेंगे। बहुत टेस्टी और इजी नाश्ता है। स्पेशली बच्चों को तो ये बहुत पसंद आने वाला है। जिनको पिज़्ज़ा बर्गर का शौक़ है तो वो इस नाश्ते को अगर एक बार खाएंगे तो उन्हें पिज़्ज़ा वाली फीलिंग आएगी। तो अगर आप भी सुबह के रोज़ वही पूरी पराठे या ब्रेड से बोर हो चुके हैं तो एक बार ये दाल चावल का नाश्ता ज़रूर से बनाइए। फिर चाहे आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए या हस्बैंड के टिफ़िन में, सभी इस नाश्ते को ख़त्म करके आने वाले हैं क्योंकि ये बहुत टेस्टी लगता है और साथ में हेल्दी भी है। तो आज की ये इंस्टेंट वाली दाल चावल की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक और फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी बनाने के बाद। और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो और ऐसी डिफरेंट रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन यानी कि घंटी के बटन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका फ़ायदा उठा सके। तो आज की रेसिपी आई हो पसंद तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.